सो हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है दीपक विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं dark legend horror stories YouTube channel, जहां मैं आप सभी को डरावनी कहानियां सुनाता रहता हूं। और आज की इस वीडियो में जो हमारी कहानी थी यक्षिणी की, जिसका पार्ट वन मैंने अपलोड कर दिया था कल, आज हम उसी स्टोरी को आज आगे बढ़ाएंगे और ये वीडियो होने वाली है उस स्टोरी का पार्ट टू। तो अगर आपने पार्ट वन को नहीं सुना है तो मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि कि आप सबसे पहले जाकर पार्ट वन को सुन लें, उसके बाद इस वीडियो पर आए। और अगर आपने उस पार्ट वन को सुन लिया है तो अपने जो हेडफोन्स हैं उन्हें लगा लीजिए, क्योंकि कहानी जो है वो अब शुरू हो रही है। विक्रम अपने साथी ऑफिसर्स के साथ जंगल में इन्वेस्टिगेशन कर रहा था। तभी अचानक से वहां पर हवा चलने लगी और एक अजीब सी सुगंध आने लगी। उस सुगंध के आते ही वो तीनों काफी मदहोश महसूस कर रहे थे। विक्रम ने कहा, यह सब क्या हो रहा है? ये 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 जो सुगंध है ये हमारे दिमाग में चढ़ रही है। हाँ। तभी अचानक से वहां पर पायलों की आवाज जो थी वो आने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई पायल पहनकर वहां पर चल रहा हो। पायल की आवाज सुनकर विक्रम के जो साथी थे वो अचानक से उस आवाज की तरफ चल पड़े। जब विक्रम ने ये देखा तो उसे कुछ समझ नहीं आया। विक्रम ने कहा, तुम कहां जा रहे हो? सुनो, कहां जा रहे हो तुम? विक्रम के साथी ऑफिसर्स ने कोई जवाब नहीं दिया और वो सीधा सीधा चलते रहे। पायल की जो आवाज थी वो आ रही थी और उसी आवाज का पीछा करते करते विक्रम के साथी ऑफिसर्स अपने कदम बढ़ाए जा रहे थे, जैसे उन्हें कोई होश ही ना हो कि वो क्या कर रहे हैं। विक्रम ने बहुत रोकने की कोशिश करी, लेकिन उन तीनों में से कोई भी नहीं रुका। तभी विक्रम का जो ध्यान था वो अपने गले में पहने हुए लॉकेट पर गया और वो जो लॉकेट था वो चमक रहा था। ये बात बहुत ही ज़्यादा अजीब थी, क्योंकि पहली बार वो लॉकेट जो था वो चमक रहा था। धीरे धीरे वो जो लॉकेट था उसमें से निकल रही जो रोशनी थी वो बहुत ही ज़्यादा हो गई, जिसकी वजह से वहाँ आसपास भी उजाला होने लगा। विक्रम को कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसने सोचा क्यों ना इस लॉकेट को उतार दिया जाए, लेकिन तभी अचानक से उसके दिमाग में उसके पिताजी की वो बात याद आई विक्रम के पिताजी ने कहा था कि कुछ भी हो जाए, कभी भी उस लॉकेट को खुद से अलग मत करना। और विक्रम अपने पिताजी की बात को टाल नहीं सकता था, इसलिए उसने उस लॉकेट को अपने गले में ही पहन कर रखा, उसे उतारा नहीं। तभी उसका जो सर था वो भारी होने लगा और वो ज़मीन पर गिर गया। उसकी आंखों के सामने ही उसके साथी ऑफिसर्स कहाँ चले गए उसे कुछ भी पता नहीं चला और वो ज़मीन पर गिरकर बेहोश हो गया। थोड़ी देर बाद उसे होश आया तो उसने देखा कि वो कहीं और ही है। जहां वो बेहोश होकर गिरा था वो वहां पर नहीं था, वो जंगल के बहुत ही अंदर आ गया था। विक्रम जैसे तैसे अपने सर को पकड़कर खड़ा हुआ और आसपास देखने लगा कि आखिर वो आखिर है कहाँ पर। उसने देखा कि वो जंगल के बहुत ही ज़्यादा अंदर है। तभी अचानक से वहाँ पर एक झाड़ी जो थी वो अचानक से हिलने लगी और उस झाड़ी में काफ़ी तेज़ हलचल हो रही थी। जैसे ही विक्रम ने ये देखा तो उसने अपनी जो रिवॉल्वर थी उसे निकाल लिया और उस झाड़ी की तरफ तान दिया। विक्रम ने कहा, कौन है? कौन है? अगर अपनी जान की सलामती चाहते हो तो चुपचाप से बाहर आ जाओ, वरना मेरे हाथ में गन है और मैं शूट कर दूंगा। तभी अचानक से उस झाड़ी में से एक लड़की निकली और उस लड़की ने कहा, अरे अरे मुझे शूट मत करना। जैसे ही ये बात विक्रम ने सुनी तब विक्रम ने उस गन को नीचे किया और विक्रम ने कहा, अच्छा तो तुम हो yakshini, हाँ? बेचारे गांव वाले पढ़े लिखे नहीं हैं तो उन्हें बेवकूफ़ बना रही हो तुम। तुम्हारी तो ज़िंदगी अब जेल में कटेगी, चलो मेरे साथ। और जैसे ही ये बात उस लड़की ने सुनी तो उस लड़की ने कहा, मैं कोई yakshini वगैरह नहीं हूँ, तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? मैं तो यहाँ पर फ़ोटोज़ खींचने आई थी, मैंने सोचा था कि रात के वक्त काफ़ी अच्छी फ़ोटोज़ खींच लूँगी, बट मैं यहाँ पर खो गई और यहीं पर भटक रही हूँ तब से। जैसे ही ये बात विक्रम ने सुनी तब विक्रम ने कहा, अच्छा तो मैं कैसे तुम्हारा यकीन कर लूँ? उसके बाद उस लड़की ने अपना कैमरा विक्रम को दिखाया और कहने लगी, ये देखो, ये रहा मेरा कैमरा और इसमें मैंने बहुत सारी फ़ोटोज़ भी खींची हैं, समझ गए, मैं कोई झूठ नहीं बोल रही। और फिर विक्रम ने कहा, हाँ हाँ ठीक है, मैं तुम्हें रास्ता बता देता हूँ, अब यहाँ से सीधा अपने घर निकलो। जैसे ही ये बात उस लड़की ने सुनी तो उस लड़की ने कहा, अच्छा मुझे एक बात बताओ, तुम इंसान ही हो ना, क्या तुम्हें नहीं लगता कि एक बेचारी बेबस लड़की एक जंगल में फंसी हुई है तो तुम्हें उसे उसके घर तक छोड़ना चाहिए?
नहीं घर तक तो कम से कम जंगल के बाहर तक तो छोड़ो। तुमने तो बड़ी रूडली कह दिया कि मैं रास्ता बता रहा हूँ, तुम चली जाओ। और फिर विक्रम ने कहा, मैंने तो नहीं कहा था ना तुम्हें यहाँ पर आकर फ़ोटो खींचने के लिए। तुम अपनी मर्ज़ी से आई हो तो अपनी मर्ज़ी से जाओ अब। और फिर उस लड़की ने कहा हाँ हाँ मैं चली जाऊँगी, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हारी। हाँ पता नहीं क्या समझते हैं अपने आप को। यही कहकर वो लड़की जो थी वो वहाँ से जाने लगी। तभी उसने जंगल के अंदर का अंधेरा देखा और उसकी हालत ख़राब हो गई और उस लड़की ने कहा, मैं अकेले नहीं जाने वाली। आ, आप पुलिस वाले हो ना? आप पुलिस वाले हो, आपका फ़र्ज़ है मुझे घर तक छोड़ने का, और मैं अकेले क्यों जाऊँ? जब मैं टैक्स देती हूँ तो आ, मेरे ही टैक्स से तो आपकी सैलरी मिलती है आपको। आ, आपका फ़र्ज़ है मुझे आ, छोड़ने का। ये मत सोचना कि मैं डर रही हूँ। और फिर विक्रम ने कहा, हाँ हाँ दिख रहा है, माथे पर पसीना आ गया और कह रही हो डर नहीं रही। हाँ चलो फटाफट, मेरे पास टाइम नहीं है। मेरे साथी ऑफिसर्स पता नहीं कहाँ चले गए हैं, मैं हाँ, उनको भी ढूंढने जाना है। हे भगवान, चलो फटाफट। वो दोनों साथ में चलने लगे और उस लड़की ने पूछा, आपका नाम क्या है? और फिर विक्रम ने कहा, मेरा नाम मेरा नाम विक्रम ठाकुर है, और तुम्हारा? और फिर उस लड़की ने कहा, मेरा मेरा नाम निधि है। वो दोनों आपस में बात कर ही रहे थे, तभी अचानक से वहां पर एक जंगली जानवर की आवाज़ आने लगी और वो आवाज़ बहुत ही ज़्यादा डरावनी थी। उस डरावनी सी आवाज़ को सुनकर विक्रम ने कहा, तुम मेरे पीछे छुप जाओ। और विक्रम ने अपनी जो बंदूक थी उसे निकाल लिया और आसपास देखने लगा, लेकिन उसे कोई भी नज़र नहीं आया। विक्रम ने कहा, अब ये कौन सा जानवर आ गया? एक मुसीबत खत्म होती नहीं, दूसरी आकर बैठ जाती है। निधि जो थी वो विक्रम के पीछे छुपी हुई थी। तभी वहां पर फिर से पायलों की आवाज गूंजने लगी और तेज हवाएं चलने लगी और वही खुशबू जो थी वो चारों तरफ फैल गई। जैसे ही वो खुशबू विक्रम और निधि के नाक तक पहुंची, वैसे ही वो दोनों मदहोश होने लगे और विक्रम ने कहा, मुझे बेहोशी सी छा रही है, नशा सा हो रहा है, आखिर ये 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 सब हो क्या रहा है? और फिर वो जो लड़की थी वो भी ज़मीन पर धड़ाम से गिर गई और बेहोश हो गई और विक्रम भी ज़्यादा देर तक खुद को रोक नहीं पाया और वो भी वहीं पर बेहोश हो गया। बहुत देर बाद विक्रम को होश आया और उसने देखा कि निधि सामने ही खड़ी थी और उसने विक्रम की तरफ हाथ बढ़ाया और निधि ने कहा, उठ जाओ। और फिर विक्रम जो था वो खड़ा हुआ। उसने कहा, अरे ये सब क्या हुआ था यार, मेरा तो सर दर्द कर रहा है। और जैसे ही निधि ने यह बात सुनी तब निधि ने कहा, हाँ पता नहीं क्या हुआ था। विक्रम ने कहा, यार मेरे जो साथी ऑफिसर्स थे वो भी पता नहीं कहाँ चले गए, मेरा पूरा दिमाग खराब हो गया। खैर चलो मैं तुम्हें जंगल के बाहर तक छोड़ दूं। हाँ। वो दोनों फिर से वहां जाने लगे, लेकिन तभी अचानक से निधि ने विक्रम का हाथ जो था वो पकड़ना शुरू कर दिया और विक्रम ने जब ये देखा तो उसे कुछ समझ नहीं आया। विक्रम ने कहा, ये तुम मेरा हाथ क्यों पकड़ रही हो? मेरा हाथ बिना पकड़े चला नहीं जाता क्या? और फिर निधि ने कहा, नहीं मुझे बस डर लग रहा है। अच्छा सुनो, यहाँ कोई आता नहीं है ना इस जंगल में? और फिर विक्रम ने कहा, हाँ कोई नहीं आता, तुम्हारे जैसे बेवकूफ़ आ जाते हैं कभी कभार रात के वक्त फ़ोटो खींचने। और फिर निधि ने कहा, अरे बस करो अब, हो गया जो हो गया। अब मेरी बात सुनो, तुम्हारे मेरे अलावा यहाँ कोई नहीं है, क्यों ना हम दोनों एक दूसरे के करीब आ जाएं। जैसे ही यह बात विक्रम ने सुनी तो उसे कुछ समझ नहीं आया और विक्रम ने कहा, शायद तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। और फिर निधि ने विक्रम का हाथ जो था वो पकड़ लिया और उसे वो किस करने के लिए आगे बढ़ने लगी। जैसे ही विक्रम ने यह देखा तो वो निधि से दूर हो गया और उसने चिल्लाते हुए कहा, क्या तुम्हारा दिमाग खराब है? तुम्हें अंदाज़ा भी है तुम ये सब क्या कर रही हो? इस चीज़ के लिए मैं तुम्हें जेल में डाल सकता हूं। विक्रम ये सब बोल ही रहा था, तभी उसने जो देखा उसे देखकर उसकी आंखें खौफ से चौड़ी हो गई। उसने देखा कि उससे थोड़ी ही दूर एक झाड़ी के अंदर एक लड़की बेहोश पड़ी हुई है और वो लड़की और कोई नहीं बल्कि निधि ही थी। जैसे ही विक्रम ने यह देखा तो उसकी आंखों के सामने अंधेरा सा छाने लगा कि अगर निधि वहां झाड़ियों में बेहोश पड़ी हुई है तो आखिर ये कौन है जिसे वो अभी तक निधि समझ रहा था। विक्रम के माथे पर पसीना आ गया और उसने कहा, कौन हो तुम, कौन हो? और उस नकली निधि को भी पता चल गया कि उसकी सच्चाई सामने आ गई है और तभी वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। विक्रम ने कहा, आखिर कौन हो तुम? मुझे बताओ। और फिर उस नकली निधि ने कहा,
मैं मैं कौन हूँ? मैं हूँ yakshini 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 yakshini.
चारों तरफ़ यही आवाज़ गूंजने लगी और विक्रम को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर क्या किया जाए। तभी उसके गले के अंदर का जो लॉकेट था वो बहुत ही तेज चमकने लगा और उस लॉकेट की चमक को देखकर वो yakshini बहुत ही ज़्यादा डरने लगी। yakshini ने कहा,
निकाल दो इसको, निकाल दो इसे, निकाल दो इस लॉकेट को, दूर करो, दूर करो इस लॉकेट को।
उस लॉकेट से निकल रही रोशनी की वजह से उस yakshini को बहुत तकलीफ़ हो रही थी और इसी बात का फ़ायदा उठाकर विक्रम तुरंत उस झाड़ी के पास गया जिसमें निधि बेहोश पड़ी हुई थी। उसने निधि को उठाया और अपनी पूरी ताकत लगाकर वहाँ से भागने लगा। निधि को लेकर जैसे तैसे विक्रम जंगल से बाहर निकला और उसने वहाँ पर उसकी जो गाड़ी थी पुलिस वाली, उसे ड्राइव करता हुआ वो निधि को एक डॉक्टर के पास ले गया और वहाँ पर निधि का इलाज चला। थोड़ी देर बाद निधि को होश आया और विक्रम जो था वो निधि को वहीं डॉक्टर के पास छोड़कर कुछ और पुलिसकर्मियों के साथ उस जंगल में वापस गया, क्योंकि उसके जो तीन साथी ऑफिसर्स थे वो उसी जंगल में थे। विक्रम ने पुलिसकर्मियों के साथ उन तीन पुलिसकर्मियों को ढूँढने की बहुत कोशिश करी, लेकिन कोई भी सफलता उनके हाथ नहीं लगी। उन तीनों को ढूंढते ढूंढते सुबह हो गई और पूरे जंगल में वो तीनों कहीं भी नहीं मिले। विक्रम सुबह सुबह अपने घर पहुँचा और जैसे ही उसने डोरबेल बजाई, वैसे ही अंदर से उसका जो दोस्त था वो दौड़ता हुआ आया और उसने दरवाजे को खोला और जैसे ही उसने विक्रम को देखा तो उसने विक्रम को गले से लगा लिया और विक्रम के दोस्त ने कहा, विक्रम विक्रम कैसा है तू? ठीक है ना? तुझे कुछ हुआ तो नहीं? पूरी रात मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान था तेरे साथ, पता नहीं कहीं कुछ गलत ना हो जाए, यही सोच सोच कर मेरी पूरी रात गुजर गई।
विक्रम घर के अंदर आया और वो बहुत ही ज़्यादा परेशान था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर कैसे अपने दोस्त को पूरी बात बताई जाए। विक्रम के दोस्त ने पूछा, अरे क्या हो गया है, कुछ बताएगा? जंगल में कुछ हुआ क्या? कहीं तुझे वो yakshini तो नहीं मिल गई? और विक्रम ने सोचा कि अगर वो सब कुछ सच बता देगा तब उसका दोस्त बहुत ही ज़्यादा डर जाएगा और हो सकता है उसकी तबीयत बिगड़ जाए। इसलिए विक्रम ने झूठ बोला और उसने कहा, अरे नहीं यार, कोई yakshini वगैरह नहीं है, ये सब सिर्फ अंधविश्वास है, समझा? विक्रम ये सारी बातें बोल ही रहा था तभी अचानक से उसकी नज़र वहाँ टेबल पर गई तो उसने देखा कि खाना वैसा का वैसा ही पड़ा हुआ था और जैसे ही उसने ये देखा तो उसने अपने दोस्त को घूरते हुए कहा, ये क्या है, तुमने खाना क्यों नहीं खाया? और फिर विक्रम के दोस्त ने कहा, हाँ यार वो मैं भूल गया, पूरी रात बस तेरे बारे में सोचता रहा, तेरी टेंशन हो रही थी तो मैं खाना ही भूल गया, मन भी नहीं कर रहा था खाने का। और जैसे ही ये बात विक्रम ने सुनी तब विक्रम ने गुस्से में कहा, क्या यार, मैंने इतनी मेहनत से खाना मंगाया ताकि तुम खा लो और तुमने खाना नहीं खाया। हाँ, मुझे कुछ नहीं पता, रुको मैं तुम्हें अपने हाथों से खाना खिलाऊंगा। विक्रम ने अपने दोस्त को वहीं डाइनिंग टेबल पर बैठाया और खाना खिलाने लगा। जैसे ही पहला निवाला विक्रम के दोस्त के मुंह में गया तो उसकी आंखों में से आंसू आ गए और विक्रम ने कहा, अरे क्या हो गया तुझे, तू ठीक तो है? तेरी आंखों में आंसू, क्या हुआ? और फिर विक्रम के दोस्त ने कहा, कुछ नहीं यार, वो तेरा प्यार देखकर। बचपन में भी तू ऐसा ही था, आज भी बिल्कुल वैसा ही है। तूने कभी महसूस नहीं होने दिया कि मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। और फिर विक्रम ने जब ये बात सुनी तो वो भी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो गया और उसकी आंखों में भी आंसू आ गए। विक्रम ने कहा, तेरा दिमाग खराब है, आज के बाद से ऐसा मत कहियो। किसने कहा कि तेरा इस दुनिया में कोई नहीं है? मैं हूं। जब तक मेरी सांसें चल रही हैं मैं तेरा ख्याल रखूंगा, समझा? अपने दोस्त को खाना खिलाने के बाद विक्रम ने कहा, ठीक है, मैं ना थोड़ा सो लेता हूँ और उसके बाद मैंने पुलिसकर्मियों को वहाँ काम पर लगाया तो है, तो देख कर आऊँगा बाद में क्या आखिर उन तीनों पुलिसकर्मियों का क्या हुआ, वो मिल नहीं रहे हैं जो मेरे साथ गए थे।
और जैसे ही ये बात विक्रम के दोस्त ने सुनी तो उसकी हालत ख़राब हो गई और उसने कहा, देखा देखा, वो गायब हो गए ना, तेरे साथ जो गए थे वो गायब हो गए ना, देखा उन्हें yakshini ले गई, उन्हें yakshini ले गई, विक्रम उन्हें yakshini ले गई, अब वो वापस नहीं आएंगे, विक्रम विक्रम विक्रम। ये कहते कहते विक्रम का दोस्त बेहोश होने लगा, लेकिन जैसे तैसे विक्रम ने अपने दोस्त को संभाला और कहने लगा, अरे पागल, किसी yakshini के चक्कर में वो गायब नहीं हुए, बल्कि जंगल है, बहुत ज़्यादा घना है, हो सकता है खो गए हो, इसमें घबराने की बात नहीं है। चल मैं तुझे मैं तुझे रूम में टीवी लगा कर दे देता हूँ और ये घर का फ़ोन है, तुझे कुछ भी खाना पीना हो, कुछ भी खाने का मन करे तो मैं एक नंबर बता रहा हूँ, उस नंबर पर फ़ोन करियो और जो भी खाना हो मंगवा लियो और पैसे मत दियो। होटल में मेरी जान पहचान है तो मैं एक साथ ही सब कुछ पे कर दूंगा। तो तू यहाँ पर आराम से टीवी देख और जो खाने का मन करे वो खा और मेडिसिन टाइम पर खा लियो, वरना मैं गुस्सा हो जाऊंगा, समझा? मैं आता हूँ वहाँ पर देखकर। और फिर विक्रम के दोस्त ने कहा, यार अभी तो तू कह रहा था कि तू थोड़ी देर सोएगा। और विक्रम ने कहा, नहीं यार, मेरा सोना मुझे ठीक नहीं लग रहा। ये कहकर विक्रम वहाँ से चला गया और वो उसी जंगल के बाहर पहुंचा। वहाँ पर ढेर सारे पुलिस ऑफिसर्स खड़े थे और फिर विक्रम ने कहा, क्या हुआ, वो तीनों मिले? जिसके जवाब में वहाँ पर पुलिस ऑफिसर्स ने कहा, नहीं सर, हमने बहुत ढूंढा लेकिन कहीं भी नहीं मिले। विक्रम बहुत ही ज़्यादा टेंशन में था। तभी उसे याद आया कि निधि को वो डॉक्टर के पास छोड़कर आया था, इसलिए वो निधि से मिलने के लिए डॉक्टर के पास गया। निधि होश में आ गई थी और जैसे ही उसने विक्रम को देखा तो निधि ने कहा, तुम? हाँ, हम साथ में थे ना रात को, आखिर हुआ क्या था? मैं तो बेहोश हो गई थी। और फिर विक्रम ने कहा, कुछ नहीं हुआ था, कमज़ोरी की वजह से बेहोशी हो गई थी तुम्हें बस, और कुछ नहीं। अब तो तुम ठीक हो ना? और फिर निधि ने कहा, हाँ मैं ठीक हूँ। विक्रम ने कहा, ठीक है, आ, अपने घर चले जाना जब डॉक्टर कहे, और पैसों की चिंता मत करना, मैं बिल पे कर दूंगा। और फिर निधि ने कहा, मैं यहाँ की रहने वाली नहीं हूँ, मेरा घर यहाँ पर नहीं है। जिसके जवाब में विक्रम ने कहा, तो कहाँ की रहने वाली हो तुम?
जिसके जवाब में फिर उस निधि ने कहा, मैं मैं तो एक शहर में रहती हूँ, यहाँ से बहुत दूर है। मुझे पता चला था कि ये जो जंगल है ये सबसे खूबसूरत जंगल है और रात के वक्त यहाँ पर चंद्रमा की रोशनी में ये जंगल और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है, इसलिए मैं वहाँ से यहाँ आई थी फ़ोटोज़ खींचने के लिए, लेकिन क्या क्या हो गया आपको पता ही है। और फिर विक्रम ने कहा, ठीक है, तुम एक काम करो, मेरे घर चलो, थोड़े दिन रुकना, आराम करना और मैं तुम्हें पैसे वगैरह दे दूंगा, तुम शहर चले जाना। डॉक्टर ने जब कहा तब विक्रम निधि को अपने साथ घर ले आया और उसके बाद उसने अपने दोस्त से निधि की जान पहचान करवाई। सुन भाई, आ, ये लड़की है, ये भी मेरी दोस्त है, इसका नाम है निधि। शहर से आई थी फ़ोटोज़ क्लिक करने के लिए, वो जो जंगल है ना वहीं पर, तो वहीं पर खो गई थी, वहाँ पर चक्कर खाकर गिर वहाँ पर चक्कर खाकर गिर गई और मैं इसे डॉक्टर के पास ले गया। इसका इलाज वगैरह हो गया है, तो कुछ दिन यहाँ पर रहेगी और चली जाएगी। और फिर विक्रम के दोस्त ने कहा, हाँ हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, अच्छा हुआ तू इसको यहाँ ले आया, आइए घर में आइए। और फिर विक्रम के दोस्त ने मजाक मजाक में ही कहा, वैसे भाई सच में दोस्त ही है या फिर आ? और निधि ने जैसे ही ये बात सुनी तब निधि ने कहा, देखिए जैसा आप समझ रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है, विक्रम और मैं सिर्फ नॉर्मल दोस्त ही हैं। और फिर विक्रम के दोस्त ने कहा, हाँ हाँ ठीक है, वैसे तुम दोनों साथ में बहुत अच्छे दिख रहे थे, इसलिए मुझे लगा कि तुम सिर्फ दोस्त नहीं हो। और फिर विक्रम ने कहा, अरे भाई अब बकवास मत कर। निधि को घर पर छोड़कर वापस विक्रम काम पर चला गया और उसके बाद रात को घर वापस आया। वो तीनों साथ में बैठकर खाना खा रहे थे और निधि ने कहा, विक्रम वो जंगल बहुत ज़्यादा अजीब था ना? मेरे कहने का मतलब है जब मैं बेहोश हो रही थी तो कमज़ोरी की वजह से बेहोश नहीं हुई हूँ। एक्चुअली कुछ ना कुछ आवाज़ आ रही थी और पायल की आवाज़ भी मैंने सुनी, पता नहीं क्या अजीब अजीब सी आवाज़ थी, yakshini yakshini करके कुछ आ रही थी आवाज़। और जैसे ही विक्रम ने ये बात सुनी तब विक्रम ने इशारा करते हुए निधि को चुप रहने का इशारा किया, क्योंकि उसे पता था कि निधि उसी जंगल के बारे में और yakshini के बारे में बात करेगी तो उसके दोस्त की तबीयत पर असर पड़ सकता है, इसलिए उसने निधि को चुप करा दिया और विक्रम ने बात को काटते हुए कह दिया, अरे ये सब छोड़ो, मुझे ये बताओ तुम मतलब अपने बारे में कुछ बताओ। और फिर जैसे ही निधि ने ये बात सुनी तब निधि ने कहा, मैं क्या ही बताऊं अपने बारे में, मेरी ज़िंदगी बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। बचपन से लेकर आज तक बस मैं संघर्ष ही करती आई हूँ। और फिर विक्रम ने कहा, अच्छा मतलब कैसे? और फिर निधि ने कहा, असल में मेरे मॉम डैड जो थे वो बचपन में ही गुज़र गए थे और मेरा जो बचपन था बहुत अकेलेपन में बीता। मेरे पास अपना कोई भी नहीं था, मैं बस इधर उधर भटकती रहती थी। लेकिन ये जो गांव है ना, मैं पहले यहीं पर रहा करती थी, यहीं कहीं भटका करती थी। एक अंकल थे, वो रोज़ मुझे खाना खिलाते थे। बहुत अच्छे अंकल थे। उन्होंने मुझे काफ़ी वक्त तक खाना खिलाया। मैं थोड़ी बड़ी हुई और उसके बाद शहर आ गई। धीरे धीरे मैंने जैसे तैसे बचपन काट लिया और फ़ोटोग्राफी सीखी और आज एक फ़ोटोग्राफ़र हूँ। मेरे दिमाग में एक बार आया कि मैं क्यों ना फिर से उस जंगल में जाऊँ, क्योंकि मुझे पता था कि रात की चंद्रमा की रोशनी में ये जंगल बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत नज़र आता है। इसलिए मेरा मन किया कि वहाँ की मैं फ़ोटोज़ भी खींच लूँगी और साथ ही साथ उन अंकल्स को भी मिल लूँगी जो मुझे बचपन में खाना खिलाया करते थे। लेकिन मैंने उन अंकल को बहुत ढूंढा, लेकिन वो अंकल मुझे कहीं भी नहीं मिले। और फिर विक्रम ने कहा, हाँ कुछ लोग बहुत अच्छे होते हैं, तुम तो बिल्कुल हमारी तरह निकली, तुम्हारा बचपन भी बिल्कुल हमारी तरह ही बीता है। और फिर निधि ने कहा, मतलब मैं कुछ समझी नहीं। और फिर विक्रम ने कहा, हम दोनों का भी इस दुनिया में कोई नहीं है एक दूसरे के अलावा। मेरे कहने का मतलब है बचपन में हम दोनों के भी माता पिता भी गुजर गए और हम दो भी और हम दोनों भी इधर उधर मजदूरी करके अपना पेट पालते थे। एक दिन ये अचानक से न जाने कहाँ गायब हो गया और मैं फिर से अकेला हो गया। जैसे तैसे मैंने अकेलेपन में अपना पूरा बचपन काटा और अपनी पढ़ाई पूरी करी और मैं एक पुलिस ऑफिसर बना। और कुछ ही दिनों पहले भगवान ने मुझे मेरा जो दोस्त था, मतलब ये फिर से लौटा दिया। हम कुछ दिनों पहले ही वापस मिले। और फिर निधि ने कहा, हाँ हमारी ज़िंदगी शायद एक जैसी ही है, मेरा भी इस दुनिया में कोई नहीं है। जैसे ही विक्रम के दोस्त ने ये सारी बातें सुनी, तब विक्रम के दोस्त ने कहा, तो ठीक है ना, हम एक दूसरे के बन जाते हैं जब हमारा इस दुनिया में कोई नहीं है। और फिर विक्रम ने कहा, ये भी ठीक है। <laughs> उन तीनों में दोस्ती हो गई। तभी उन तीनों ने अपना खाना ख़त्म किया और उसके बाद विक्रम ने कहा, चलो अब सो जाते हैं। निधि, मैं तुम्हें तुम्हारा कमरा दिखा देता हूँ और मैं और मेरा दोस्त तो एक ही कमरे में सोते हैं। और फिर विक्रम ने एक रूम का दरवाज़ा खोला और विक्रम ने कहा, ये कमरा है और सारी चीज़ें यहाँ पर है वैसे तो, लेकिन फिर भी किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो एक आवाज़ दे देना, मैं आ जाऊँगा। और टीवी वगैरह है लगा हुआ। एक मिनट ज़रा, मैं यहाँ ये एक फ़ोटो है, मैं उसे निकाल लूँ। तुम क्या करोगे उस फ़ोटो का? और फिर विक्रम ने वहाँ एक दीवार से एक फ़ोटो उतारी और उस फ़ोटो को देखते ही निधि जो थी वो उस फ़ोटो को देखती ही रह गई और उसकी आंखों में आंसू आ गए। निधि ने कहा, ये फ़ोटो, ये फ़ोटो तुम्हारे पास कैसे आई? और फिर विक्रम ने कहा, क्या मतलब मेरे पास कैसे आई? मेरे पिताजी की फ़ोटो मेरे पास नहीं होगी तो किसके पास होगी? और जैसे ही ये बात निधि ने सुनी तो उसे अपने कानों पर यकीन नहीं हुआ। उसकी आंखों में आंसू आ गए और निधि ने कहा, क्या ये तुम्हारे पिताजी हैं? और फिर विक्रम ने कहा, हाँ ये मेरे पिताजी हैं। क्यों, तुम इतना चौंक क्यों रही हो? और फिर उस निधि ने कहा, क्या अब ये इस दुनिया में नहीं है? और फिर विक्रम ने कहा, हाँ मैंने बताया तुम्हें थोड़ी देर पहले, मेरे माता पिता बचपन में ही गुजर गए। जैसे ही ये बात निधि ने सुनी तो वो फूट फूट कर रोने लगी और विक्रम को कुछ समझ नहीं आया कि आखिर क्या हुआ, क्यों रो रही है। और फिर विक्रम ने प्यार से पूछा, अरे क्या हुआ तुम्हें, तुम रो क्यों रही हो? हाँ मुझे बताओ क्या बात है? और फिर निधि ने रोते हुए कहा, रो नहीं तो और क्या करूं? तुम्हारे पिताजी ही मुझे बचपन में खाना खिलाया करते थे। इन्हीं को शुक्रिया कहने के लिए मैं यहाँ पर आई थी। फोटोज़ खींचने के साथ साथ इनको शुक्रिया भी कहना था कि इन्होंने मुझे इतने वक्त तक खाना खिलाया, मेरा ख्याल रखा। और आज पता चल रहा है कि ये इस दुनिया में नहीं है, तो रो नहीं तो और क्या करूं? मैं हमेशा सोचती थी बड़ी हो जाऊंगी तो अपनी तरफ से एक बहुत बड़ा तोहफा इनको दूंगी, लेकिन लेकिन मेरा वो सपना कभी पूरा नहीं होगा।
जैसे ही विक्रम ने ये सारी बातें सुनी तो वो भी अपने आप को रोक नहीं पाया और वो भी रोने लगा और उसने रोते हुए कहा, अब कुछ नहीं हो सकता, अब शांत हो जाओ, रोने का कोई फायदा नहीं है। विक्रम निधि के पास गया और उसने निधि के सर पर हाथ रखा और जैसे ही उसने निधि के सर पर हाथ रखा वैसे ही वैसे ही उसके गले में जो लॉकेट था वो अचानक से बहुत तेज चमकने लगा और जैसे ही उसने अपना जो हाथ था वो उसके सर से हटाया वैसे ही वो लॉकेट चमकना बंद कर दिया। सो, ये था yakshini सीरीज़ का पार्ट टू। मैं उम्मीद करता हूँ आपको कहानी और आवाज़ पसंद आई होगी। तो अगर आपको कहानी और आवाज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कहानी और आवाज़ कैसी लगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.